तो स्टेज पे इन्वाइट करूंगा जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए बहुत बहुत धन्याबाद बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले इंडिया गठवंदन के सभी बिष्ट नेताओं का सिनियर नेताओं का मैं बहुत तहदिल से धन्याबाद करता हूँ कि आज उन्हों ने अर्विन केजरिवाल जी के जेल में डालने के विरोध में यहां आके हमारा होसला बढ़ाया एक बार मैं तालिया चाहूंगा आपकी तरब से भी मैं कुई स्पीच नहीं देने वाला हूँ मैं बहुत जुनियर हूँ बहुती सिनियर लोग बैठे हैं लेकिन इतना मैं कहूंगा कि लोग तंतर खत्रे में हैं देश का लोक तंतर खत्रे में हैं इनको ये लगता है कि ऐसे हम चला लेंगे डंडे से चला लेंगे ये देश किसी के बाप की जगीर नहीं है ये 140 क्रोड लोगों का देश है ये आयादी ये आयादी हमें शहीद आजम भगल सिंग राजगुरू सुखदेब मदनलाल धींगरा करतार सिंग सराबा चंदर शेकरा या जैसे हयारों योदाओं ने अपनी जवानी में अपनी जवानी में गले में फांसी के रस से लटका के ये आजादी हमें दिये ये इनके किसी बाप दादे की जगीर नहीं है क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं हैं हम वो पत्ते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें समझते क्या हैं है? अरवियर केजरीवलकों अंधर कर दो हेमन सुरेन को अंधर कर दो इसके घर ईडी पेज दो इसके घर इसकी Mp shift is cancel कर दो इसका घर छीन लो अरे मालिक तुम हो इन घरों के मालिक तुम हो इन घरों की मालिक 140 क्रोड जनता है कोई पता नहीं किस घर में लोगों ने किस को पहुँचाना है ये गलत फहमी में हैं हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यू कहने को तो मुर्गे के सर पे वी ताज होता है आज सुनीता जी आज कलपना जी बैठे हैं मैं नमशकार करता हूँ नमन करता हूँ कि इन्होंने इतने दुख जहले इन्होंने क्या-क्या नहीं देखा अपनी जिंदगी में आंदिया तुफान जहले लेकिन फिर भी इतने होसले वाले बैठे हैं और आपके साथ है आपका प्यार जो है सबसे बड़ी ऑक्सीजन आपका प्यार है ये तालियां ये तालियां किसी को ऐसे नहीं मिलती किसी को दिहारी देके मोधी मोधी करवाना बहुत इसी है जब कोई दिल से बोलता है न वो बात असर रखती है है जब दिल से बोलता है यह देश के टुकडे करना चाहते हैं जासे राहूल जी कह रहे हैं यह देश को नफ्रत की आंदी में लेकर गए हुए यह हुआ है यह सीय यह लेकर आए मैं पार्लीमेंट में था में अमपी था तब मैंने का जी मुझे बोलने का मौका दीजिए कहते नहीं जी मैंने का जी 30 सेकंड कहते जी 30 सेकंड कहते 30 सेकंड में क्या बोलोगे नहीं मैंने का जी 20 सेकंड कहते 20 मैंने का हाँ सपीकर साथ कहने लगे आपका समय शुरू होता है आप तो मैंने 20 सेकंड में बोला मैंने कहा लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कबीलों में मत बांटिये एक बहता दर्या है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये अर्विन केजरीवाल को तो गिर्फतार कर लोगे लेकिन उसकी सोच को कैसे गिरिफतार करोगे जो लाखों अर्विन केद्रिवार देश में पैदा हो चुके हैं उनको किस जेल में कैद करोगे अर्विन केद्रिवार एक व्यक्ति नहीं है अर्विन केद्रिवार एक सोज का नाम है इंडिया गट जोड कठे हैं सब कठे हैं आज सबी के मेरे ख्याल में कहींSकality Live जогा तो कैमरे भी कापने ने बोला था इन फिश्टाचारियों को कह दो के जितने मर्जी कठे कर लो पैसे हीरे मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती कोई पैसा साथ नहीं जाएगा लूट लो देश को कितना लूटना है गरीबों की बद्वाएं ना लो गरीबों की बद्वाएं ना लो हर बात पे जूट चल रहा है हर बात पे जूमला चल रहा है जूट पे जूट जूमले पे जूमला अभी जूमले बनाने वाली फैक्टर लाख की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है पंद्रा लाख की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो स्याही सूख जाती है हर बात ही जुमला निकली मोदी जी अब तो ये भी शक है क्या चाये बनानी आती है मुझे लगता चाहे भी नहीं बनानी आती होगी जिस किसम का जूट चल रहा है दोनों हाथ उपर खड़े करके दो नारे लगा दीजिए इनकलर इनकलर भारत मता की वंदे बोले सोने हाँ